हेलो दोस्तों, नमस्कार। Study Portal में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज हिस्ट्री यानी इतिहास का चैप्टर नंबर 14 है। हम लोगों ने ancient, medieval, modern complete history पूरी करने का प्रॉमिस किया था, जिसमें हम लोग एंशिएंट को इस चैप्टर के साथ पूरा कर देंगे, फिर आपका मिडवल और फिर आपका मॉडर्न। अगर आपने पिछले लेक्चर नहीं देखे, तेरह चैप्टर आ चुके हैं, ये देखने के बाद उनको भी देख लेना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। टॉपिक का नाम है आज दर्शन_का_विकास, जिसको Development_of_Philosophy बोलते हो। दोस्तों, हम ऑल ओवर इंडिया में स्टडी मटेरियल भेजते हैं कंपटीशन एग्जाम का, जो आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके मंगवा सकते हैं। CTET, DSSB, KVS, NVS, UGC NET, UPSC, PCS, CDS, NDA सबके नोट्स हैं। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए। भा-, प्राचीन_भारत में दर्शन की समृद्ध और विविधतापूर्ण परंपरा रही है। विभिन्न दार्शनिक विचारधाराएं इस बात पर सहमत थी कि मनुष्य को अपने जीवन में चार लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए प्रयास करना चाहिए। यही चार लक्ष्य भारतीय_दर्शन में चार पुरुषार्थ कहलाए। सबसे पहला लक्ष्य या पुरुषार्थ रहा है सांख्य। सांख्य की व्युत्पत्ति शब्द संख्या, संख्या शब्द से हुई है। सांख्य_दर्शन के अनुसार संसार की सृष्टि के लिए देव शक्ति का अस्तित्व मानना आवश्यक नहीं है। जगत की उत्पत्ति ईश्वर से नहीं अपितु प्रकृति से होती है। सांख्यक पहला आपका रहेगा। दूसरे नंबर पर आएगा आपका योग। योग, योगा। योग_दर्शन के अनुसार मोक्ष ध्यान और शारीरिक साधना से मिलता है। ज्ञानेंद्रियों और कामेंद्रियों का निग्रह योग मार्ग का मूल आधार है। फिर नंबर आता है न्याय का। न्याय तीसरे नंबर पर। न्याय या विश्लेषण पद्धति का विकास तर्क शास्त्र के रूप में हुआ है। इस दर्शन के अनुसार मोक्ष ज्ञान की प्राप्ति से संभव है। और चौथा है वैशेषिक। वैशेषिक दर्शन द्रव्य अर्थात भौतिक तत्वों के विवेचन को महत्व देता है। वह सामान्य और विशेष के मध्य अंतर करता है। पृथ्वी, जल, वायु और आकाश के मेल से नई वस्तुएं निर्मित होती हैं। वैशेषिक दर्शन ने परमाणुवाद की स्थापना की। इसके अनुसार भौतिक वस्तुएं परमाणुओं के संयोजन से बनी हैं। वैशेषिक दर्शन ने भारत में भौतिक शास्त्र का आरंभ किया था।
फिर है मीमांसा। मीमांसा का मूल अर्थ है तर्क करने और अर्थ लगाने की कला। मीमांसा का मतलब है तर्क करने और अर्थ लगाने की कला। इसके अनुसार मोक्ष वेद विहित कर्मों के अनुष्ठान से प्राप्त होता है। मीमांसा के अनुसार वेद में कही गई बातें सदा सत्य हैं। इस दर्शन का मुख्य लक्ष्य स्वर्ग और मोक्ष की प्राप्ति है। फिर आता है वेदांत। वेदांत का अर्थ है वेद का अंत। ईसा पूर्व दूसरी सदी में संकलित बदरायण का ब्रह्मासूत्र इस दर्शन का मूल ग्रंथ है। मीमांसा के अनुसार वेद में कही गई बातें सदा सत्य होती हैं तथा वेदांत दर्शन के अनुसार ब्रह्मा ही सत्य है। अन्य प्रत्येक वस्तुएँ माया अर्थात अवास्तविक हैं। आत्मा और ब्रह्मा में अभेद है, अतः जो कोई आत्मा को या अपने आप को पहचान लेता है उसे ब्रह्मा का ज्ञान हो जाता है और मोक्ष की प्राप्ति उसको हो जाती है। फिर हम बात करते हैं प्रमुख दर्शन व प्रतिपादकों की। एक तरफ दर्शन है, दूसरी तरफ उनके विवरण है। सांख्य दर्शन कपिल वस्तु का रहा है। यह भारत का सबसे प्राचीन दर्शन है, नंबर एक। नंबर दो, जगत का कर्मिक विकास प्रकृति के सहज स्वरूप के कारण होता है। नंबर तीन, तीनों गुण सत्य, रज, तम का सिद्धांत अपनाया गया है। चौथा, मूल तत्व 25 हैं, जिसमें प्रथम तत्व प्रकृति है। तो सांख्य दर्शन यानी कपिल मुनि, इसके चार विवरण हैं। भारत का प्राचीन दर्शन है, जगत का कर्मिक विकास प्रकृति के सहज स्वरूप के कारण होता है, तीनों गुण का गुणों का सिद्धांत अपनाया गया है, सत्य, रज, तम, और मूल तत्व 25 है, जिनमें प्रथम तत्व प्रकृति है। पहला आपका आ गया सांख्य दर्शन, दूसरा आपका है न्याय दर्शन, जिसको अक्षपाद गौतम के साथ कनेक्ट करेंगे। वैशेषिक दर्शन द्वारा स्वीकृत सभी द्रव्यों को भी मानता है। वैशेषिक दर्शन द्वारा स्वीकृत सभी पदार्थों को मानते हुए उसमें एक नया पदार्थ अभाव जोड़ता है। तीसरा, ईश्वर को विपक्ष विश्व का सृष्टिकर्ता न्याय दर्शन के द्वारा माना गया है। फिर आता है योग दर्शन, पतंजलि। विश्व में सर्वाधिक प्रचालित प्रचारित भारतीय दर्शन योग दर्शन है। मोक्ष प्राप्ति के लिए आठ क्रियाएँ बताई गई हैं। आत्म नियंत्रण तथा आत्म यातना को सबसे ऊपर माना गया है। चौथा आता है वैशेषिक दर्शन, जिसको कणाद या उलुक के साथ कनेक्ट करेंगे। विश्व का यथार्थवादी, विश्लेषणात्मक एवं वस्तुवादी दर्शन। विश्व के परमाणिक प्रमाणिक स्वरूप तथा आत्मा से उसके अंतर को पूर्णतः पहचान लेने पर ही मोक्ष की प्राप्ति होती है। सभी वस्तुओं को पंच महाभूतों में वर्गीकृत करता है। फिर पांचवा नाम है मीमांसा यानी जैमिनी।
वेदों के कर्मकांडों तथा ब्राह्मण ग्रंथों से इसका संबंध है। वेदों को अंतिम प्रमाण मीमांसा के द्वारा माना गया है। छठा है वेदांत, बदरायण वेदव्यास। केवल ब्रह्मा को ही सत्य मानता है। जीवात्मा में ब्रह्मा के ब्रह्मा में लीन होने पर ही मोक्ष की प्राप्ति इसके द्वारा बताई गई है। तो ये पूरे का पूरा आपका कंप्लीट डिस्कशन था। अच्छा, एक चीज और बता दूं हमें, हम दो तीन चीजें आप लोगों के साथ जरूर क्लियर करेंगे। एक तो स्टडी मटेरियल हम ऑल ओवर इंडिया में प्रोवाइड करवाते हैं, चाहे वो सी टेट है, के वी एस है, एन वी एस है, डी ट्रिपल एस बी है, एच टेट है, S S C, bank, N D S, C D S, U P S C, P C S, U G C NET, जितने भी एग्जाम हैं सबका स्टडी मटेरियल हम ऑल ओवर इंडिया में भेजते हैं, जिसको आप लोग eight double four seven four one zero one zero eight इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप पर बात करके ऑर्डर कर सकते हैं। अगर पीडीएफ चाहिए, चाहे वो हिस्ट्री के पूरे हैंड रिटन नोट्स हैं, एंशिएंट मिडवल मॉडर्न पूरे के पूरे, या फिर दूसरे अलग-अलग सब्जेक्टों की पीडीएफ हैं, वो सभी पीडीएफ चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लीजिए और आने वाले एग्जाम के साथ हमारे लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। अलग-अलग डायनेस्टी के बड़ी वीडियो डाल चुके हैं हम लोग, जिनको लाखों लोगों ने देखा है। अगर मुगल, जैसे आपने देखा होगा मुगल वंश आप हमारी वीडियो देखेंगे, गुलाम वंश हमारी स्लेव डायनेस्टी गुलाम वंश वाली वीडियो देखेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री आप हमारी देखेंगे, ancient_history आप हमारी देखेंगे, मिडवल हिस्ट्री का क्रैश कोर्स आप देखेंगे, तुगलक वंश देखेंगे, लोधी वंश है, मतलब कंप्लीट जो वीडियोज हैं लाखों बच्चों ने उनको देखा है और बड़ा भयंकर रिस्पॉन्स आया है। आप लोग भी अगर देखेंगे तो अच्छा रिस्पॉन्स आएगा और एग्जाम में आपको सबसे ज्यादा फायदा उसका होने वाला है, तो उनको भी आप लोग फटाफट जाके देख लीजिए। वीडियो को लाइक करके जाइए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पिछले लेक्चर्स को भी देखिए और आने वाले लेक्चर को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। धन्यवाद।